Welcome to my channel. दोस्तों, आज आपके साथ एक ऐसा मैजिकल फेस पैक शेयर कर रही हूँ दोस्तों, जिससे कि आपको तुरंत ही रिजल्ट मिलेगा। इंस्टेंट आपके स्किन में ग्लो आएगा दोस्तों। किसी भी पार्टी में जाने से पहले, किसी शादी में जाने से पहले या किसी भी फंक्शन में जाने से पहले आप इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई करें। ब्यूटी पार्लर जाने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, नहीं तो हमारे घर पर शादी होती है या कोई फंक्शन होता है तो हम सबसे पहले जाते हैं ब्यूटी पार्लर। वहाँ पर हम कराते हैं ब्लीच, फेशियल। आपको कुछ भी कराने की ज़रूरत नहीं है, पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही बढ़िया आसान रेमेडी आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ, बहुत ही सस्ती, बहुत ही किफ़ायती। तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पर मैंने लिया है fair and lovely. Fair and lovely का ये पाँच या दस रुपये का पाउच आता है दोस्तों। तो मैंने तो यहाँ दो से तीन पाउच खरीदे हैं। किसी भी ग्रॉसरी शॉप में, किराना दुकान में या किसी भी सुपरमार्केट में आपको फेयर एंड लवली की ये ट्यूब मिल जाएगी। आप चाहें तो ट्यूब भी खरीद सकते हैं या ये जो छोटे-छोटे पाउच आते हैं ये पाउच भी खरीद सकते हैं, क्योंकि एक बार आपको इस्तेमाल करके ज़रूर देखना है और यदि आपको रिजल्ट मिलता है तो आप इसे कहीं भी जाने से पहले, पार्टी में जाने से पहले, शादी में जाने से पहले या फिर महीने में एक बार ऐसे ही इस्तेमाल कर सकते हैं। तुरंत ही स्किन में चमक आएगी दोस्तों। आप देखे होंगे, आप जब पार्लर में ब्लीच करवा कर आते हैं, फेशियल करवा कर आते हैं तो आपके चेहरे पर क्या बढ़िया चमक आती है। बिल्कुल हमारे स्किन में जो ग्लो आता है दोस्तों, वैसा ग्लो कभी नहीं आता है। तो बिल्कुल वैसा ही ग्लो आएगा। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, कोई डर वाली चीज़ नहीं है दोस्तों। फेयर एंड लवली का इस्तेमाल तो सालों से किया आता जा रहा है चेहरे की सुंदरता को बढ़ाने के लिए। तो यहाँ पर जो फेयर एंड लवली का जो पाउच है वो मैंने पूरा यहाँ पर ले लिया है। आपको पूरे चेहरे पर बहुत अच्छी तरह से लगाना है, परंतु इसे ऐसे ही नहीं लगाना। इसमें हम एक चीज़ मिलाने वाले हैं जिससे कि ये हमारे चेहरे पर बहुत ही बढ़िया निखार लेकर आएगा। तो किसी भी पार्टी में जाने से पहले बस आप एक बार इसे लगा लें। चेहरे की चमक को देखकर सब लोग चौंक जाएंगे दोस्तों। इसे लगाकर आप देखेंगे कि आपका चेहरा इतना गोरा हो जाएगा दोस्तों कि आपको खुद को आश्चर्य होगा, हैरानी होगी कि अरे वाह, हमारे चेहरे के दाग धब्बे बिल्कुल ही खत्म हो गए और चेहरे में कितनी बढ़िया हमारी चमक आ गई। तो इस क्रीम को थोड़ा सा मैंने फेंट लिया है, मिक्स कर लिया है। ये देखिए चिकनापन आ गया है इसमें, अब आप देख सकते हैं। और कोई ख़ास ये महंगी नहीं रहती है दोस्तों, आसानी से हम सब इसे खरीद सकते हैं। पार्लर जाते हैं तब तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा हम पैसे खर्च करते हैं और इंस्टेंट ग्लो आने वाली ये जो रेमेडी है दोस्तों, आपको इसे ज़रूर ट्राई करना है। बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है और चेहरे को गोरा बनाने के लिए तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद है। लड़के तो इसका इस्तेमाल लड़के भी कर सकते हैं दोस्तों, ज़रूरी नहीं कि सिर्फ लड़कियां करें। लड़कों को भी ऐसा रहता है कि हमारा चेहरा बढ़िया अच्छा चमकदार हो, गोरा हो, तो लड़के भी इस रेमेडी का इस्तेमाल कर सकते हैं। गर्ल्स और बॉयज़ दोनों ही इसका इस्तेमाल करें दोस्तों। अब आपको इसमें डालना है नींबू का रस। तो सबसे पहले नींबू के बीजों को मैं अलग कर रही हूँ और इसमें आपको एक बड़ा चम्मच भरकर नींबू का रस डालना है।
यदि आपके पास इस समय नींबू नहीं है दोस्तों तो आप चाहें तो इसमें आधी छोटी चम्मच ग्लिसरीन डाल सकते हैं। ग्लिसरीन नहीं है तो आप इसमें इस समय आधी छोटी चम्मच शहद भी डाल सकते हैं। तो तीन ऑप्शन दिए हैं दोस्तों। यहाँ पर मैं लेमन जूस का इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि मुझे लेमन जूस के साथ इसका जो इफ़ेक्ट मिला है वो बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। तो लेमन जूस डाल रही हूँ, पर कई बार हमारे पास लेमन नहीं रहता है तो आप ग्लिसरीन भी डाल सकते हैं, आप हनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए, जैसे ही मैं इसमें लेमन जूस डालूँगी ना दोस्तों तो ये जो फेयर एंड लवली का ये जो पेस्ट था, ये बहुत ही चिकना था। नींबू, आप देख सकते हैं अभी मैंने जहाँ पर नींबू का रस नहीं लगा, इसे उठा के दिखाया है उंगली में, बिल्कुल स्मूथ पेस्ट था। नींबू का रस डालते ही ये फट जाता है दोस्तों। कैसे फटता है? जैसे कि हम लोग दूध को फाड़ते हैं ना नींबू डालकर पनीर बनाने के लिए तो कैसे दूध के छोटे छोटे से दाने दाने से हो जाते हैं, बिल्कुल वैसे ही जिस तरह से दूध फटता है, दूध के फटने के जैसे ही दाने दाने हो जाते हैं। आप डरे नहीं कि अरे ये क्या हो गया। आपको क्या करना है, चम्मच से इसे खूब अच्छे से मिक्स करना है। दो मिनट के अंदर ही इसमें चिकनापन आ जाएगा। जैसे ही आप मिक्स करेंगे, इसे फेंटेंगे। तो लेमन जूस मैंने इसमें डाल दिया है दोस्तों, और उसके बाद आपको इसे खूब अच्छी तरह से मिक्स करना है। यदि आपको ऐसा लग रहा है कि हमने ले, लेमन जूस डाला है और ये फट फटा कम है दोस्तों, तो आप थोड़ा सा नींबू का रस और डाल दें। तो ये नींबू थोड़ा सा ज़्यादा इसमें रस नहीं है, थोड़ा सा सूखा लगा, इसलिए मैंने कुछ बूंदें इसमें और नींबू के रस की डाली है। अच्छे से इसे मिक्स कर लें और अब आप देख सकते हैं इसमें चिकनापन आना स्टार्ट हो गया है। और बस इस चिकनी क्रीम को आपको अपने चेहरे पर लगाना है। चेहरा अच्छा साफ कर लें दोस्तों, और कोशिश करें कि आप इसे लगाने से पहले अपने चेहरे पर कोई भी मॉइस्चराइज़र ज़रूर लगा लें। जो भी मॉइस्चराइज़र आपके पास है दोस्तों, आप उसे लगा लेंगे ना तो और अच्छा असर आएगा। सबसे पहले मैं आपको हाथों पर लगा कर दिखा रही हूँ, आप खुद देखिएगा दोस्तों। और इसे लगाकर 10 मिनट तक आपको अपने चेहरे पर रखना है। अभी मैं आपको इसे चेहरे पर भी अप्लाई करके दिखाऊंगी दोस्तों, आप ताकि बिल्कुल आंखों से इसका इफेक्ट देख सकें कि वाकई में ये नुस्खा 100% वर्क करने वाला नुस्खा है। तो 10 मिनट रखने के बाद आपको कपड़े से सूखा पोंछ लेना। आप देख सकते हैं मैंने सिर्फ मुश्किल से हाथ में 2 मिनट रखा है, मेरे हाथों में बहुत अच्छी चमक आ गई है। अभी मैं आपको चेहरे पर लगाकर बताऊंगी जब मैं इसे 10 मिनट तक लगाकर रखूंगी। तो मेरी बेटी ने सबसे पहले अपने चेहरे पर मॉइस्चराइज़र लगा लिया है। अगर चेहरे पर मॉइस्चराइज़र लगाने के बाद आप इस रेमेडी को ट्राई करेंगे तो आपको 100% और भी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और अब ये जो हमने जो ब्लीच बनाया है, नेचुरल ब्लीच बनाया है फेयर एंड लवली के साथ, ये जो मैजिकल फेस पैक बनाया है दोस्तों, केवल दो इंग्रेडिएंट से, ये आपको अपने चेहरे पर बहुत अच्छी तरह से लगाना है। पूरे चेहरे पर आप अच्छी तरह से लगाएं। आप चाहें तो इसे लगाने से पहले थोड़ा सा पैच टेस्ट भी कर सकते हैं, जैसे कि मैंने अभी आपको हाथों पर करके दिखाया। बहुत से लोगों की स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती है, बहुत सी क्रीम उन्हें सूट नहीं करती है, तो आप पैच टेस्ट भी कर सकते हैं। वैसे ये बहुत ही सेफ़ है, कोई डर वाली चीज़ नहीं है। अब इसे आपको क्या करना, पूरे चेहरे पर अच्छा लगाना है। ये देखिए इस तरह से मोटा मोटा सा पूरे चेहरे पर आप लगाएं, हल्की सी मसाज करते हुए लगाएं और 10 मिनट आप इसको ऐसे ही रहने दें। 10 मिनट के बाद किसी सूखे नैपकिन से आपको पोंछ लेना है। 10 मिनट बाद आपको इसे धोना नहीं है कि आप सोचें सीधे हम पानी से धो दें, सूखा पोंछ लें 10 मिनट्स रखने के बाद। ये देखिए तो लगा लिया है, मेरी बेटी ने 10 मिनट इसे ऐसे ही छोड़ दिया है। एक सूखा नैपकिन ले लिया जिसमें पानी नहीं लगाया है, सूखा ही आपको निकालना। आप देखिए चेहरे की आप स्किन में अंतर देख सकते हैं दोस्तों, जैसे ही जिस जगह का निकला वहाँ पर बहुत अच्छा गोरापन आ गया है। और उसके बाद आप 5 मिनट के बाद पानी से वॉश कर सकते हैं। आप देखेंगे दोस्तों आपके चेहरे पर बहुत ही बढ़िया निखार आएगा, बिल्कुल ग्लोइंग स्किन हो जाएगी दोस्तों। 100% वर्क करने वाला नुस्खा है, तो आप इसे महीने में एक बार ट्राई करें, पार्टी में शादी में जाने से पहले ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ मेरे चैनल Tips Theatre को यदि अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है या जो लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं वे मुझे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और इस घरेलू रेमेडी को आप लोग ज़रूर ट्राई करें दोस्तों, आपको खुद को अंतर महसूस होगा कि अरे वाह, हमारे चेहरे पर कितना बढ़िया निखार आया है। बहुत कम खर्चे की और बहुत आसानी से तैयार होने वाली ये रेमेडी है दोस्तों, प्लीज़ ज़रूर ट्राई करें।